बहुत ही इंटरेस्टिंग है कि fundamental analysis है क्या, वो कैसे किया जाए। हम हमेशा सुनते हैं कि किसी भी स्टॉक को चूज करने से पहले हमें उसके फंडामेंटल्स को चेक करना बहुत जरूरी है, जो कि जो कि बहुत ही ज्यादा जरूरी है। अगर एक स्टॉक के अंदर जान नहीं है, उसके अंदर अगर मान लीजिए अगर इंसान है, इंसान के शरीर के अंदर खून नहीं है और उसके खून के साथ उसमें हड्डियां मजबूत नहीं है, तो वो इंसान खड़ा नहीं रह सकता। वैसे ही stock market जैसे वॉलेटाइल मार्केट के अंदर में अगर एक स्टॉक के अंदर फंडामेंटल्स अच्छे नहीं है तो वो बिल्कुल भी आपको अच्छा मुनाफा नहीं दे सकता। तो दोस्तों फंडामेंटल जैसी एक ऐसी डिफिकल्ट स्टेटमेंट जो आप देखेंगे बहुत बड़े बड़े एनालिस्ट जो टीवी पे आते हैं, सीएनबीसी पे आते हैं, बड़े बड़े न्यूज चैनल्स पे आते हैं, वो फंडामेंटल्स की बातें करते हैं। और एक आम इन्वेस्टर हमेशा डरा सहमा सा रहता है कि फंडामेंटल्स किए कैसे जाएं। आइए दोस्तों आपको आज फंडामेंटल्स देखिए एक पांच मिनट की दस मिनट की वीडियो में समझाना बड़ा मुश्किल है, बट ये बहुत बड़ा वास्ट टॉपिक है। बट हमारी कोशिश ये है कि आपको फंडामेंटल्स के कम से कम एबीसी जरूर सिखाए जाएं या बताया जाए कि फंडामेंटल कैसे किया जाए। चलिए दोस्तों उसके लिए सबसे पहले आपको अपने सबसे बेहतरीन दोस्त गूगल के पास जाना होगा। अब गूगल के पास जाइए, गूगल में आपको मनी कंट्रोल की एक वेबसाइट होती है, ठीक है। आप कोई भी फाइनेंशियल वेबसाइट यूज कर सकते हैं। मैं मनी कंट्रोल यूज कर रहा हूँ जिसपे आप बहुत अच्छा डेटा अवेलेबल है। ये वेबसाइट कुछ इस तरह दिखती है दोस्तों। आपको करना क्या है कि सबसे पहले ऊपर में ये देखिए, यहाँ पे सर्च कोट्स न्यूज एनएवीज लिखा हुआ है। यहाँ पे आप Mutual Funds के बारे में सर्च कर सकते हैं, आप न्यूज सर्च कर सकते हैं, आप यहाँ कोट्स के बारे में मतलब किसी शेयर के बारे में पता कर सकते हैं। देखिए चलो दोस्तों सामने स्क्रीन पे आज गाड़ी आई तो गाड़ी की ही एक कंपनी देख लेते हैं, टाटा मोटर्स। देखिए बहुत ही अच्छी कंपनी है, ब्लू चिप कंपनी है। इस कंपनी को समझने की कोशिश करते हैं। हाल फिलहाल में इनकी बहुत नई नई गाड़ियां आई हैं और अच्छी सेल इनकी गाड़ियों ने पकड़ी है। एक किस्म से एक पहले खाली इंडिका हुआ करती थी, इंडिका के बाद इन्होंने टाटा टिगोर और जैसी टियागो जैसी गाड़ियां लॉन्च की, उसके बाद इनकी सेल बहुत ज़बरदस्त बढ़ी है। हाल ही में इनके जो मैनेजमेंट है उसमें भी चेंज हुआ था, मिस्टर चंद्रा ने ज्वाइन किया जो बहुत ही एग्रेसिव हैं और बहुत ही ज़बरदस्त सोच रखने वाले इंसान हैं, ठीक है। उनके इंटरव्यूज आप नेट पे देख सकते हैं, उनकी आपकी उनकी आइडियोलॉजी आपको पता लग जाएगी। देखिए दोस्तों fundamental analysis सबसे पहले कैसे किया जाए। यहाँ पे आप जैसे थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे एक, एक जनरल सा आइडिया आपको एक सेंटीमीटर से मिल जाता है कि लोग इसके बारे में क्या सोच रहे हैं। 53% लोग इसको खरीदना चाहते हैं, 44% इसको बेचना चाहते हैं। तो बड़े कंफ्यूजन वाली स्थिति है दोस्तों। सब ये पार्ट जो सबसे इंपॉर्टेंट है, आप ये fundamental analysis करने के लिए आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट है। देखिए दोस्तों ये मार्केट कैप है, मार्केट कैप है पिचासी हजार छह सौ चौबीस करोड़, मतलब large cap blue chip company है। इतनी बड़ी मार्केट कैप सोच सकते हैं, दिग्गज कंपनी है दोस्तों। इसका अर्निंग पर शेयर 38.97। आपको फंडामेंटल्स देखते हुए ये देखना है कि उस कंपनी का ईपीएस क्या है, उस कंपनी की प्राइस टू अर्निंग रेशियो क्या है, पी रेशियो क्या है, 7.61। और वहीं आप देखेंगे कि इंडस्ट्री की पी क्या है, इंडस्ट्री की पी है 37 और टाटा मोटर्स की पी है 7, मतलब इंडस्ट्री की पी से सस्ती पी है।
ये एक बहुत ही बड़ा अट्रैक्टिव रेशो है जो आपको इस शेयर में पोजीशन बनाने के लिए लालायित कर सकता है। खाली एक इंडिकेटर के थ्रू हम ये नहीं तय कर सकते कि हमें इस शेयर को खरीदना ही खरीदना है। इसकी बुक वैल्यू दो सौ दो रुपए है और डिविडेंड अभी हाल फिलहाल में कुछ नहीं है, डिविडेंड यील्ड भी कुछ नहीं है। फेस वैल्यू देखिए दो रुपए। ये कुछ चीजें हैं दोस्तों जो आपको फंडामेंटल्स करने में हेल्प करते हैं। और कंपनी की देखिए फंडामेंटल्स में और क्या सब चीजें आती है। कंपनी के प्रमोटर्स, कंपनी के प्रमोटर्स जो हैं वो बहुत बड़े फंडामेंटल का काम करते हैं, तो उसको जानने के लिए आप कंपनी की शेयर होल्डिंग पैटर्न्स में चले जाइए। देखिए मार्च 2018 तक की बिल्कुल लेटेस्ट क्वार्टर की रिपोर्ट आपके सामने है। प्रमोटर के पास बयालीस दशमलव छियासी प्रतिशत हिस्सा है, जो लास्ट दिसंबर 2017 से बड़ा है दोस्तों। देखिए दोस्तों बड़ा है, कितनी अच्छी खबर है। अगर प्रमोटर अपना हिस्सा बढ़ा रहे हैं, इसका मतलब ये है कि प्रमोटर को अपनी कंपनी में विश्वास बढ़ रहा है। अगर विश्वास बढ़ रहा है तो इसका मतलब ये है कि प्रमोटर अपना माल बाजार में नहीं देना चाहते। एक बहुत ही साधारण और सिंपल से शब्दों में ही आपको बता देना चाहता हूं मैं। पब्लिक और एफ I और डी I के पास मिला के सत्तावन प्रतिशत है, जो पहले तिरसठ प्रतिशत था। एफ I D I का प्रतिशत घटा है, बट प्रमोटर ने अपनी होल्डिंग बढ़ाई है, तो ये एक अच्छा साइन है दोस्तों इस चीज के लिए। ठीक है, कंपनी के बारे में आपको इन्फॉर्मेशन लेनी हो तो आप कंपनी की इन्फॉर्मेशन यहाँ ले सकते हैं। कंपनी के सारे डिटेल्स, एड्रेस, उनकी ईमेल आईडीज आपको यहाँ मिल जाएंगी। कंपनी के बोर्ड में कौन है ये सब आपको यहाँ पता लगेगा। इसके बारे में, इसके अलावा जो सबसे इंपॉर्टेंट है फाइनेंशियल्स पे जाइए दोस्तों, ये है असली चीज। देखिए अगर हम व्यापार करने बैठे हैं, बाजार में हैं, बाजार में अगर किसी कंपनी के बारे में आपको पता करना है कि वो कंपनी वाकई अच्छा काम कर रही है कि नहीं कर रही है, एक पांच मिनट के अंदर आपको कैसे पता लगे, दो मिनट में कैसे पता लगे कि कंपनी में वाकई ग्रोथ हो रही है कि नहीं हो रही है। दोस्तों एक हलवाई है, एक हलवाई अच्छा हलवाई तब कहा जाएगा जब उसकी मिठाई बिके। अगर उसने बहुत अच्छा कलाकंद बनाया है और बाजार में खरीदार नहीं है, बिक नहीं रहा है, तो वो एक अच्छा हलवाई होते हुए भी अच्छा नहीं कहलाएगा दोस्तों। ठीक है, तो अब यहाँ पे सबसे बड़ी चीज क्या है, आप उसकी बिक्री देखिए, उसकी सेल सबसे बड़ा फैक्टर है जो किसी भी चीज के लिए। आप देखिए मार्च 2017 में देखेंगे तो टाटा मोटर्स की सेल थी तेरह हजार पांच सौ छियासी, ठीक है, जो जून में घट गई, दो, दो हजार सत्रह में इस क्वार्टर में घटी थी, वहां से सेल ने वापस पकड़ा। मैंने आपको कहा इनकी नई गाड़ियां लॉन्च हुई, यहाँ से 9000 से इनकी सेल बढ़ के तेरह हजार चार सौ करोड़ हो गई। उसके बाद अब दिसंबर सत्रह का जो लास्ट क्वार्टर था तेरह हजार से बढ़ के सोलह हजार करोड़, शानदार शानदार ग्रोथ है दोस्तों। ठीक है, नेट अदर इनकम में इसकी गिरावट आई है। Profit before interest and tax देखिए दो, profit before dividend interest and taxes क्या है, कहाँ 2017 सितंबर क्वार्टर में दो सौ निन्यानवे करोड़, कहाँ दिसंबर 2017 क्वार्टर में तेरह सौ तिरासी करोड़। नेट प्रॉफिट देखिए दोस्तों, कंपनी पहले लॉस में चल रही थी टाटा मोटर्स, मार्च 2017 में आठ सौ उनतीस करोड़ के घाटे में थी, माइनस का साइन देखिए दोस्तों। और आज किस्मत की हमारी बात है कि हमने टाटा मोटर्स का नाम लिया, टाटा मोटर्स देखने बैठे हैं और देखिए कहाँ दो सौ पिचानवे करोड़ का लॉस रह गया, दो सौ पिचानवे करोड़ से इस क्वार्टर में एक सौ तिरासी करोड़ का प्रॉफिट। दोस्तों ये एक शॉर्टकट है देखने के लिए कि आप कंपनी की सेल्स देखें, कंपनी का नेट प्रॉफिट देखें बढ़ रहा है कि घट रहा है क्वार्टर ऑन क्वार्टर। कंपनी के पीबीटीआईटी देखिए कि profit before tax, dividend tax, interest tax, बढ़ रहे हैं कि घट रहे हैं, उनकी अदर इनकम अदर इनकम कोई भी हो सकती है, ठीक है ना, वो बढ़ घट सकती है, बट एक्चुअल में जो नेट प्रॉफिट, कंपनी अगर पैसा नहीं कमा रही तो कंपनी बेकार है। यहाँ कंपनी देखिए जहाँ लॉस में जा रही थी वहाँ कंपनी में ट्रांजिशन देखिए दोस्तों, इसी दौरान पे कंपनी में मैनेजमेंट चेंज भी हुआ है, ट्रांजिशन हुआ है और कंपनी के अंदर में प्रॉफिट आना शुरू हुआ है। तो दोस्तों आपने शेयर होल्डिंग पैटर्न्स को देखना है फंडामेंटल्स के लिए कि अगर प्रमोटर का विश्वास अपनी कंपनी में बढ़ रहा है तो कंपनी साउंड कंपनी है, और कहाँ लेना है, किस भाव पे लेना है, वो एक अलग चर्चा का विषय है। पर फंडामेंटल्स जानने के लिए, fundamental analysis करने के लिए फिर आप इसकी कुछ और क्या कहते हैं, आप ये देख सकते हैं कि इसमें आज अभी 300 का भाव चल रहा है और कितना टर्नओवर इस शेयर में हो रहा है, कितना एक्टिव है ये, ठीक है, दो ढाई परसेंट के आसपास एक्टिव है। पुरानी वीडियो से मैंने आपको जिक्र किया था कि मैं दो परसेंट से ऊपर या दो परसेंट से नीचे जिन्हें मूवमेंट्स होती है उनमें काम करना चाहूंगा, तो मेरे पसंदीदा stocks में टाटा मोटर्स भी आ जाएगा, ठीक है, जरूरी नहीं कि आप भी इसको पसंद करें। और देखिए दोस्तों फाइनेंशियल्स में अगर आप जाते हैं और यहाँ पे लेफ्ट में भी फाइनेंशियल्स में आप जा सकते हैं और इसमें आप देखेंगे तो ये कंपनी की स्टैंड अलोन बैलेंस शीट्स है। बैलेंस शीट से भी आपको बहुत बड़ा आइडिया लगता है दोस्तों। आपको बैलेंस शीट में सबसे जबरदस्त चीज देखने को मिलेगी कि कंपनी की शेयर कैपिटल क्या है, कंपनी के पास रिजर्व्स कितने हैं, कंपनी के पास सरप्लस कितना है, वो बढ़ रहा है कि घट रहा है, वो देखती है, देखते चलिए। कंपनी की बोरोइंग्स क्या है, कंपनी के उसके पास लाइबिलिटीज कितनी है, liability assets minus liabilities, simple सा फॉर्मूला हम लोगों ने बाद में अपने बचपन में स्कूल कॉलेज में पढ़ा है अकाउंट्स में। यहाँ से हमें कंपनी के पास एसेट्स क्या हैं हमें पता लग जाते हैं। आप देखते चलिए नीचे क्या कंपनी एक्सपेंस कर रही है, क्या कंपनी के पास एसेट्स है, क्या लाइबिलिटीज है, पूरी चीजों का जायजा यहाँ से मिल जाता है। और मनी कंट्रोल जैसी किसी भी फाइनेंशियल साइट के पास जाके दोस्तों बड़ी आसानी से आप बहुत ही जल्दी आप ये fundamental analysis कर सकते हैं। और उससे भी इंपॉर्टेंट आप देखिए कैश फ्लो। कैश फ्लो अगर सपोज कीजिए मैंने आपको हलवाई का जिक्र किया, हलवाई की मिठाई बिकेगी तो उसके पास कैश आएगा। अगर उसका कैश फ्लो बढ़ रहा है, कैश फ्लो घट रहा है तो उससे आपको अंदाजा लग जाएगा। आप देखिए नेट कैश फ्लो कंपनी का ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस से बढ़ रहा है कि घट रहा है, आप ये देख लीजिए, ठीक है। और net cash use in investing activities, वो कहीं और इन्वेस्ट तो नहीं कर रहे हैं, बढ़ रहा है कि घट रहा है वो देख लीजिए कंपनी के बारे में, ठीक है। और कंपनी के जो cash beginning of the year में कितना था वो देख लीजिए, और एंड में कंपनी का कितना पड़ा है, मतलब चार सौ सत्ताईस करोड़ पे स्टार्टिंग में थे, एक सौ अठासी करोड़ बाद में है। इसका मतलब कंपनी उनको इन्वेस्ट कर रही है कहीं ना कहीं जाके, ठीक है, कंपनी में विश्वास कर सकते हैं आप जाके। तो इसको टेक्निकली भी चेक करना बहुत जरूरी है इसे पोजीशंस बनाने से पहले। तो technical analysis का जो विषय होगा वो हम अगले वीडियोस में दोस्तों लेके आएंगे। अभी आज हमने देखा कि किसी भी कंपनी का fundamental analysis करने के लिए मनी कंट्रोल जैसी फाइनेंशियल वेबसाइट आपके लिए कैसे हेल्प कर सकती है। तो दोस्तों बने रहें और अपने अपने पसंदीदा stocks का fundamental analysis आज से ही करना शुरू कर दें और अच्छा प्रॉफिट कमाएं, अच्छी ट्रेडिंग करें। बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच।